दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं NVIDIA GeForce Experience या जो भी कहती है इसके नए अपडेट के बारे में, जिसका नंबर ये है। इस अपडेट में इन्होंने गेमिंग से रिलेटेड कुछ इश्यूज को फिक्स किया है, जैसे कि लैपटॉप को स्पीड मोड में डालते हो और जब वो कंट्रोल पैनल के डिस्प्ले ओपनली मोड पे हो तब अगर आप लैपटॉप चालू करते हैं तो लैपटॉप चालू नहीं होता था, या फिर चालू तो होता था जैसे कि उसका फैन फिरना, पर उसकी डिस्प्ले बिल्कुल ब्लैंक दिखाई देती थी। तो उसी चीज़ को इन्होंने फिगर आउट करके फिक्स करने की कोशिश की है। बाद में हिटमैन जैसे गेम रिलेटेड इश्यूज को इन्होंने फिक्स किया है और डिस्प्ले के इमेज के रिलेटेड कुछ बग्स वगैरह फिक्स किए हैं, जैसे कि gamma curve related. Paint net बोल के एक फोटो एडिटिंग ऐप आती है, उसके भी कुछ इश्यूज को इन्होंने सॉल्व किया है। इस वर्जन को अपडेट करने के लिए सिंपली NVIDIA GeForce app में आना है और अपडेट पे करना है क्लिक और डाउनलोड। डाउनलोड होने के बाद अगर वो फेल हो जाए तो बस आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएंगी, उधर से फाइल को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लो। इंस्टॉलेशन प्रोसेस बिल्कुल सेम है जैसे कि आप किसी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करते हो। आप बस उस ऐप को ओपन कर लो तो आप देख सकते हो कि फाइनली हमने इस वर्जन को अपने पीसी में इंस्टॉल कर लिया है। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।